अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi और मैं हूं आपके साथ रेणु तिवारी। हमारा खास कार्यक्रम है UnchiUdaan, जिसमें आज हम बात करेंगे।
कि अगर आप फोटोग्राफी में अपना करियर बनाने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। जैसे जैसे 21वीं सदी एक एक साल करके आगे बढ़ रही है, वैसे वैसे नए करियर से जुड़े मौकों की राह भी खुलती जा रही है। पहले केवल ट्रेडीशनल कैरियर ही ऑप्शन होते थे। मेडिकल और इंजीनियरिंग पढ़ाई के विकल्प के अतिरिक्त ज़्यादा कुछ मौके लोगों को नज़र नहीं आते थे। अधिक से अधिक कोई सरकारी नौकरी की तैयारी करता था। पर आज के समय में कई सारे विकल्प उभर आए हैं। अब कोई फैशन इंडस्ट्री में अपनी जगह बना रहा है तो कोई नॉन ट्रेडिशनल खेती करके प्रॉफिट कमा रहा है। इसी प्रकार से पशुपालन कर रहा है कोई तो कोई आईटी में स्टार्टअप कर रहा है। वीडियोग्राफी और फोटोग्राफी भी ऐसे ही चैलेंजिंग क्षेत्र में से एक हैं। इस वीडियो में हम बात करेंगे फोटोग्राफी को करियर बनाने की। आप आसानी से समझ सकते हैं कि स्मार्टफोन के ज़माने में फोटोग्राफी कितनी इम्पोर्टेंट हो गई है। स्मार्टफोन का एक बेहद ही इम्पोर्टेंट भाग होता है उसका कैमरा। जिस फोन में जितना बेहतर, जितना अधिक मेगापिक्सल का कैमरा होता है, उसे उतने अधिक खरीदार पसंद करते हैं। वैसे तो कहा जाता है कि एक तस्वीर हजार शब्द के बराबर होती है। तो आइए जानते हैं प्रोफेशनल फोटोग्राफी में करियर बनाने के लिए आपको क्या-क्या करना चाहिए। फोटोग्राफी की तमाम पॉजिटिव बात के साथ एक नेगेटिव बात यह भी है कि कई बार लोग इसमें विकल्प कर लेते हैं कि फोटोग्राफी में करियर के तौर पर चूज करते ही इसमें लाखों की कमाई होने लगेगी। यह कल्पना उन्हें उनके पैशन की बजाय पैसे की ओर धकेल देती है। मुश्किल यह है कि चाहे फोटोग्राफी हो या दूसरा करियर, एकदम से चीज़ें किसी को पैसा नहीं देती हैं। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि लंबे समय तक टिक कर इसमें इंटरेस्ट बनाए रखा जाए। कई बार देखा गया है कि जब आप नया प्रयोग करते हैं तो उसमें असफलता के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। इसलिए शुरुआत में फोटोग्राफी जैसे करियर ऑप्शन को अपना फुल टाइम अपनाने की सलाह हम नहीं देते हैं। अगर आप दसवीं या बारहवीं के बाद अपनी पढ़ाई बंद करके फुल टाइम फोटोग्राफी में लग जाते हैं तो ये आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। आवश्यक यह है कि किसी डिग्री कोर्स में प्रवेश लें, चाहे बीबीए हो या सामान्य आर्ट या साइंस की पढ़ाई हो या फिर मास कम्युनिकेशन जैसा कोई भी कोर्स हो। यकीन मानिए पढ़ाई आपको हर तरह से फ़ायदा देगी, यहाँ तक कि खुद फोटोग्राफी में आपको मार्केटिंग में भी हेल्प करेगी। इस प्रकार से आप जॉब करते हुए अपना फोटोग्राफी का भी काम कर सकते हैं और अगर आप इसे फुल टाइम करते हैं तो आप आने वाले समय में आर्थिक संकट से भी घिर सकते हैं। ध्यान रखें कि फोटोग्राफी में लाइट से लेकर महंगे कैमरे में इन्वेस्ट करना पड़ता है। ऐसे में बहुत ज़रूरी है कि एक रेगुलर इनकम करते रहें। इसलिए शुरुआत में किसी और से असिस्टेंट के तौर पर वहाँ से कार्य सीखें और उसके बाद खुद अपना फोटोग्राफी में करियर बनाएं, उसकी बारीकियों को जानने के बाद। बारहवीं के बाद अगर आप फोटोग्राफी में डिग्री कोर्स या कोई डिप्लोमा करना चाहते हैं तो आपको बड़ी सावधानी से अपने कॉलेज का चयन करना चाहिए। इसमें आंख बंद करके प्रवेश ना करें, बल्कि उस पर्टिकुलर इंस्टीट्यूट में फैकल्टी कौन है उसके काम को जरूर जानें, समझें। फोटोग्राफी थ्योरी से ज़्यादा अनुभव की चीज़ है। अगर कॉलेज की फैकल्टी इसकी बारीकियों को समझती है तो बहुत मुमकिन है कि उसको आप प्रॉपर तरीके से समझ पाएंगे और देख पाएंगे। इसी प्रकार से कॉलेज का इंफ्रास्ट्रक्चर के संबंधित जानकारी बहुत ज़्यादा आवश्यक हो जाती है। स्टूडेंट के लिए तमाम कैमरा और कैमरा इक्विपमेंट्स, लाइट इत्यादि की संस्थान में क्या व्यवस्था है ये भी आपको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जाहिर तौर पर अनुभव इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। हाँ, अगर प्लेसमेंट में भी कॉलेज का बेहतर रिकॉर्ड है तो ये सोने पर सुहागा वाली बात होगी, किंतु अगर किसी कारणवश आप एक बेहतर कॉलेज नहीं मिलता है तो ज़्यादा अच्छा होगा कि आप प्रैक्टिस करें और किसी भी फोटोग्राफर जोन में जाकर अपने करियर को बनाने की कोशिश करें। आप किसी भी फोटोग्राफर को ज्वाइन कर सकते हैं, जो फैशन फोटोग्राफर हो या फिर प्रोडक्ट फोटोग्राफर हो या फिर किसी मैरिज का फोटोग्राफर हो, उसके साथ काम करके उसे असिस्ट करके आप काफ़ी अच्छे से चीज़ें सीख सकते हैं और साथ ही आप बहुत ही नज़दीक से चीज़ों को समझ सकते हैं। कल को अपना भी एक स्टूडियो खोल सकते हैं। तो आज हमने आपको बताया कि अगर आप फोटोग्राफर बनना चाहते हैं तो कैसे अपने करियर की शुरुआत करें और किन चीज़ों का ध्यान रखें। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट के लिए देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहें Prabhasakshi के साथ। नमस्कार।